हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर विकास बघेल और आप सभी का मैं अपने चैनल Ayurveda एंड मेडिसिन में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा लिवर की प्रॉब्लम के बारे में। मलेरिया के कारण जो हमारी spleen है वो बढ़ जाती है, जिसे तिल्ली बढ़ना भी कहते हैं। अगर आप ज़्यादा मात्रा में शराब पीते हैं या मांस खाते हैं तो आपका लिवर निष्क्रिय होकर जॉन्डिस यानी कि पीलिया रोग से उत्पन्न हो जाता है। पीलिया एक बीमारी होती है जिसकी वजह से लिवर के अंदर दिक्कत आती है। अंत में आपको कामला भी हो जाता है, कोमला भी जिसे जॉन्डिस कहा जाता है। अगर खून में हीमोग्लोबिन की कमी है तो पेशाब पीला हो जाएगा, आंखें पीली हो जाएंगी। इस बीमारी में आपको सिर्फ खाली पेट गौमूत्र का इस्तेमाल करना चाहिए। आप लिवर संबंधी बहुत सारी समस्याओं से बच सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके लिवर में इन्फेक्शन है, लिवर में सूजन है, तो आज मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बताऊंगा, कुछ ऐसे उपाय हैं जिनका इस्तेमाल करके आप अपने लिवर की समस्या को ठीक कर सकते हैं। आपको पता कैसे चलेगा कि आपको लिवर में कोई दिक्कत हो गई है? अगर आपको कभी भी महसूस हो कि आपको खाना खाने का मन नहीं कर रहा है, जी मिचला रहा है, खाना खाते समय आपको कोई मज़ा नहीं आता है, खाना खाने का बिल्कुल भी जी नहीं करता है, तो आप समझ जाएं कि आपके लिवर में दिक्कत आ गई है। आपका खाना ठीक प्रकार से नहीं पचता है, कब्ज़ की बीमारी बनी रहती है। इन समस्याओं को दूर करने के लिए आपको कुछ उपाय अपनाने चाहिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। पुनर्नवा का इस्तेमाल करना है। पुनर्नवा को पीसकर 25 ग्राम रस में आपको 50 ग्राम ताज़ा गोमूत्र मिलाना है और इसको एक साथ पी जाना है। सुबह और शाम आप इस उपाय को करें, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। पुनर्नवा का चूर्ण 5 ग्राम रस नहीं मिलाने पर मिलाएं। यदि आपको पुनर्नवा नहीं मिल रहा है तो आप पुनर्नवा का चूर्ण ले लें 5 ग्राम और इसको आप गोमूत्र के साथ मिलाकर खाएंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। पुनर्नवा का चूर्ण 5 ग्राम रस नहीं मिलने पर ही मिलाना चाहिए, इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होती है। भोजन करने के बाद आप पुनर्नवा आदि रिष्ट का इस्तेमाल करें, यह आपकी पीलिया संबंधी बहुत सारी दिक्कतों को दूर करता है। अगर आपकी बॉडी में कोई दुर्बलता आ जाती है, ताकत कम होती है, तो आप पुनर्नवा मंडूर 5 ग्राम की मात्रा में शहद के साथ मिलाकर चटाएं, इससे आपकी बॉडी के अंदर दुर्बलता खत्म होती है। एक घंटे के बाद आप गोमूत्र पिलाएं, इससे आपकी बॉडी के अंदर तरोताजगी आएगी और जितने भी आपको कोई प्रॉब्लम है लिवर संबंधी ठीक हो जाएंगी। आपने ग्वार पाठे का नाम तो सुना होगा, जिसे घृत कुमारी कहा जाता है और अंग्रेजी में इसे एलोवेरा कहा जाता है। आपको एलोवेरा लेना है 25 ग्राम, इसका रस निकालना है और आपको 50 ग्राम गोमूत्र लेना है। इसको पिलाने से पाचन तंत्र से जुड़ी हुई सभी प्रकार के रोग खत्म हो जाते हैं, जीर्ण पाचन हो जाता है, भूख खुलकर लगती है, खाना खाने में कोई दिक्कत नहीं होती है, पाचन शक्ति बेहतर हो जाती है। इसके अलावा एक और उपाय है, 2 ग्राम अजवाइन का चूर्ण या फिर आपको 2 ग्राम के आसपास या फिर अजवाइन का चूर्ण नहीं मिलता है तो आप बहुत ही कम मात्रा में जायफल लें, इसको आपको घिसना है और गोमूत्र में मिलाकर पीना है। इससे आपके पेट में दर्द, पेट में मरोड़, आव आना, भूख की कमी निश्चित ही दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर आप इन उपायों को अपनाते हैं तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको कोई भी नुस्खा पसंद आया है तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके साथ ही दोस्तों, आप सभी से हमारी एक गुजारिश है, इस वीडियो को कम से कम 10 लोगों तक शेयर करें ताकि जिनको भी किसी प्रकार की लिवर संबंधी बीमारी है वो अपनी प्रॉब्लम को दूर करेगा और अपनी समस्या से निजात पाएगा। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।